हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education. I am specialized in metabolic and lifestyle disease. Along with that I am have the specialized experience of CBT, counseling, sexual problem and the behavior problem. So आज हम ये बात करेंगे कि यदि आप uh, कोई मेडिसिन लेते हैं अपनी सेक्सुअल पावर को बूस्ट करने के लिए, erectile dysfunction के लिए, प्री मैच्योर इजेकुलेशन के लिए, तो आप ये मेडिसिन यदि खुद से ले रहे हैं या केमिस्ट के रिकमेंडेशन से ले रहे हैं या गूगल से पढ़ के ले रहे हैं या किसी का वीडियो देख के ले रहे हैं, तो आप ये बिल्कुल ना करें। ये बिल्कुल ख़तरनाक है, ये बिल्कुल गलत है। इससे आपको हेल्थ संबंधित साइड इफ़ेक्ट होंगे और लॉन्ग टर्म आपकी प्रॉब्लम्स बढ़ेगी और इससे आपका sexual strength, sexual energy, sexual power decline करेगी और डे बाय डे आपको एक डिप्रेशन बढ़ेगा, जिससे कि आपकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगे। तो इसका ये एक सही तरीका नहीं है इसको डील करने का। ये एक बिल्कुल non scientific, non clinical method है, जिससे कि आपको शारीरिक, मानसिक और सेक्सुअल रिलेटेड प्रॉब्लम्स आएंगे, जो कि बाद में आपको बीमारी का रूप लेंगे। और मोस्ट ऑफ the time से देखा जाता है कि इस तरह की प्रॉब्लम्स डिप्रेशन में या एंजाइटी में या हीन भावना में या फिर हमारे रिलेशनशिप में एक प्रॉब्लम के रूप में सामने आती है। तो आप ये ना करें। आज हम कम्प्लीटली ये रिव्यू करेंगे कि जो सेक्स मेडिसिन्स, जो सेक्स पावर को स्टिमुलेट करने के लिए जो दवाइयाँ बाज़ार में अवेलेबल हैं, वो दवाइयाँ क्या करती हैं, क्या उनका कोई क्लिनिकल यूज़फुल इफ़ेक्ट है, उसके पीछे मिथ क्या है, उसके पीछे फैक्ट क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ दवाइयों के नाम बताने की कोशिश करूंगा, उसके साथ मैं ये कोशिश करूंगा कि आपको उसके यूज़ और साइड इफ़ेक्ट बता पाऊँ। जो बहुत ही कॉमनली दवाई ली जाती है, वियोग्रा, पेनिग्रा, VIAGRA, सो इस तरह की जो दवाइयाँ होती हैं वो लोग लेते हैं। उन दवाइयों से टेम्परेरी आपको कुछ स्टिमुलेशन हो सकता है, आपका इरेक्शन थोड़ा टाइम बढ़ सकता है, लेकिन उस दवाई के लेने से आप एक मैकेनिकल सेक्स करते हैं, उससे आपको लॉन्ग टर्म सेक्स ड्राइव को चलाने में कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा और उसके अपने क्लिनिकल साइड इफ़ेक्ट होंगे, जो कि clinical side effect life threatening भी हो सकते हैं। यदि आप इस कैटेगरी की कोई दवाई लेते हैं तो डॉक्टर से कंसल्ट करके लें और डॉक्टर से प्रिस्क्राइब डोज ही लें और उसको उतने समय तक ही लें जितने समय तक डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया है। दूसरी बात, कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन्स हैं जो आजकल हम देखते हैं बहुत सारे लोग day by day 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 practice में मेरे से पूछते हैं और वो क्वेरीज कंटिन्यूसली बनी रहती है कि भाई हम टेंटेक्स फोर्ट हो गया, या फिर अश्वगंधा हो गया, या फिर दूसरी जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं या जड़ी बूटियाँ हैं या जो पाउडर है, क्या वो ले सकते हैं, उससे कुछ फ़ायदा हो सकता है। बहुत सारे लोग आयुर्वेद के नाम पे या जानकारी के अभाव में उस तरह की दवाइयाँ पुश करते रहते हैं और लोग वो दवाइयाँ खाते भी हैं, लेकिन क्लिनिकल फैक्ट ये है कि उन दवाइयों से आपकी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स की जो समस्या है वो नहीं ठीक होगी। क्यों कि ये सारी दवाइयाँ आपको स्ट्रेंथ या स्टेमिना सम एक्सटेंट प्रोवाइड कर सकती हैं और इससे आपको थोड़ा बहुत, अ, five to ten percent sexual intimacy में या आपको सेक्सुअल एनर्जी में या उसके परफॉर्मेंस में फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन क्लिनिकली रूट कॉज पर इनके कोई बहुत बड़े ड्रामेटिकल प्रभाव नहीं होते हैं। और दूसरा, सेक्स की जो एनर्जी है या जो सेक्स पावर है वो आपकी शारीरिक, मानसिक और जो स्टेमिना वाली चीज़ है उससे बिल्कुल डिफरेंट है। ये हार्मोनल बेस है, ये आपके एटीट्यूडनल बेस है और इसमें और भी बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं। तो इस तरह की कोई भी मेडिसिन आप ना लें। अब समस्या ये है कि यदि इस तरह की मेडिसिन ना लें, इस तरह का प्रॉब्लम है, तो फिर आगे हम करें क्या, इसको कैसे डील करें। सबसे पहली बात, किसी इंसान का सेक्सुअल टाइम, सेक्स ड्यूरेशन एक मिनट हो सकता है, टू मिनट्स हो सकता है और मैक्सिमम थ्री मिनट हो सकता है। और यदि आप कुछ स्टिमुलेशन या फिर कुछ सपोर्ट के साथ करते हैं तो that can reach to the four to five minute, इससे ज़्यादा नहीं होगा। और दो लोगों का सेक्सुअल टाइम, सेक्सुअल रिएक्शन तरीका कभी भी सिमिलर नहीं हो सकता है। सबसे पहले आप जो हैं, जैसे हैं, जितनी आपकी सेक्सुअल ड्यूरेशन है, आप उसको एक्सेप्ट करिए। सेक्स और इंटीमेसी केवल एक सेक्सुअल काउंटर नहीं है, स्पर्म का सिक्रीशन नहीं है, केवल डिस्चार्ज होना नहीं है। ये बहुत, अ, बड़ा सब्जेक्ट है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप स्टेप बाय स्टेप जाएं। अब मैं एक दूसरी बात पे आता हूँ। सेक्स के परफॉर्मेंस के पीछे बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं। आपका एटीट्यूड, आपका स्पर्म का काउंट, आपके हार्मोन्स का सिक्रीशन, आपकी कनेक्टिविटी, आपके पार्टनर के साथ आपकी केमिस्ट्री, दोनों लोगों का इन्वॉल्वमेंट, दोनों लोगों का प्लेफुल होना, प्लस दोनों लोगों का एक दूसरे को एक्सेप्ट करना। आप अपने पार्टनर को इस तरीके से डील करिए, इस तरह की केमिस्ट्री डेवलप करिए कि आप एक मिनट कर पाएँ या दो मिनट कर पाएँ या तीन मिनट कर पाएँ, वो प्लेफुल हो, वो, वो एंजॉय रहे उसमें, वो एनर्जी उसमें रहे, वो कनेक्टिविटी उसमें रहे और वो सेटिस्फैक्ट्री पार्ट रहे। यानी आइदर वन मिनट और थ्री मिनट्स, जब दो लोग आपस में एक दूसरे को कंप्लीटली एक्सेप्ट कर लेते हैं तो फिर ये टाइम का सवाल बहुत छोटा हो जाता है और आपकी जो इंटीमेसी है और आपकी जो, अ, जो केमिस्ट्री है और जो आपका प्लेफुल पार्ट है वो बहुत बड़ा हो जाता है। लेकिन जब तक आप इस इशू को अपने पार्टनर के साथ डिस्कस नहीं करेंगे तब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा होने वाली है। जब तक आप इस फियर में रहेंगे कि मुझे मैक्सिमम परफॉर्मेंस देनी है, मैं ये कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा, तब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होनी है। इस प्रॉब्लम को केवल दो लोग सॉल्व कर सकते हैं, वो दो पार्टनर जिनके बीच में सेक्सुअल इंटीमेसी डेवलप होनी है। जब तक वो दोनों एक पेज पर नहीं आएंगे, जब तक वो इसको डिस्कस नहीं करेंगे, जब तक वो दोनों लोग कॉमनली डॉक्टर के पास विजिट नहीं करेंगे, तब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो, होने वाली है। इस तरह की पोस्टर मेडिसिन्स केमिस्ट के द्वारा, आ, कुछ बाबाओं के द्वारा या कुछ नॉन स्पेसिफिक सोर्स से या जो प्रोफेशनल डॉक्टर नहीं है उनके द्वारा रिकमेंडेड मेडिसिन्स से आप बचें, उससे आपको हानि होगी और वो हानि आपको एक बीमारी के रूप में सामने आएगी। तब सेक्स प्रॉब्लम का क्या होगा I don't know, but एक डिप्रेशन, एक प्रॉब्लम ज़रूर आपकी लाइफ में खड़ी हो जाएगी जिससे कि आपको होल लाइफ डील करना पड़ेगा। Thank you very much and take care yourself.